नमस्कार मित्रों, RashiRatan कार्यक्रम में मैं एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मिथिलेश पांडेय सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मित्रों, आज हम वर्णन कर रहे हैं वृश्चिक राशि का वर्ष 2020 के जनवरी मास का फल के बारे में वर्णन करता हूं। तो सर्वप्रथम वृश्चिक राशि स्वामी ग्रह मंगल को माने जाते हैं और इनके जो अधिपति देवता हैं वह बजरंग बली को माना गया है और माता दुर्गा को माना गया है। तो ऐसे लोगों को माता भगवती की पूजा उपासना, बजरंग बली की पूजा उपासना करना उन्नति और प्रगति को देने वाला माना जाएगा। अब हम शरीर स्वास्थ्य की बात करते हैं तो ग्रहों में मंगल और चंद्र की युति लग्नगत होने के कारण यदा कदा स्वास्थ्य में विपरीत स्थिति को बना सकता है। इसमें पेट और कफ से संबंधित तकलीफें, हड्डियों से रिलेटेड परेशानी, रक्त विकार से संबंधित परेशानी इसमें रहने का योग इंडिकेट करता है। धन भाव के हिसाब से धन भाव में चतुर्ग्रह स्थित होने के कारण धन की वृद्धि, धन की प्राप्ति, उन्नति और प्रगति का योग दर्शाता है। और व्यक्ति का इस समय पराक्रम बल जो होता है वह थोड़ा कमजोर होता है, अर्थात व्यक्ति अपने बातों को व्यक्त नहीं कर पाता, किसी के सामने डिमोरलाइज हो जाना, अपनी बात को रख नहीं पाना, इससे उसको हानि का योग दर्शाता है। कभी-कभी अपने भाई बंधु उसे नुकसान पहुंचा देते हैं, क्योंकि तीसरे भावगत जो शनि है वह गुरु की राशि में धन भाव में है। तो इस तरह से कभी-कभी भाई बहन उससे ज़्यादा पैसे आदि ले लेते हैं, जिससे व्यक्ति की स्थिति ज़्यादा खराब हो जाती है और उसे वह फिर मिल पाना मुश्किल होता है। तो यह तृतीयस्थ ग्रह का प्रभाव होता है। यदि चतुर्थ भाव को देखें तो शुक्र की स्थिति बहुत ही अच्छी स्थिति है और शुक्र की अच्छी स्थिति होने के कारण व्यक्ति को माता का लाभ प्राप्त होता है। परंतु चूंकि शुक्र चतुर्थ भाव का स्वामी ग्रह जो शनि है वह गुरु की राशि में होने के कारण यदा कदा खुद ही इसके ग्रहों से भी जो है माता से सुख सुविधा तो प्राप्त होता है, परंतु उनके स्वास्थ्य पर थोड़ा सा इनके ग्रह के प्रभाव से असर पड़ सकता है, प्रभाव पड़ सकता है। यही यदि हम 24 तारीख की बात की बात करें, 24 जनवरी की बात की बात करें, तो यह जो विपरीत प्रभाव है यह शुभत्व में परिवर्तित होगा, अर्थात इसके फल जो है अच्छे प्राप्त होंगे। पंचम भाव के दृष्टिकोण से देखा जाए तो गुरु की जो स्थिति बन रही है कुंडली में, वह गुरु जो बैठा है सूर्य के साथ सेकंड भाव में है। शिक्षण क्षेत्रों में उन्नति, प्रगति, विकास, बुद्धि ज्ञान आदि के क्षेत्रों में उन्नति, प्रगति, नए कार्य के लिए इसके अच्छे अवसर देखे जाते हैं। सप्तम भाव के दृष्टिकोण से देखा जाए, स्वामी ग्रह शुक्र बहुत ही अच्छे स्थिति में चतुर्थ भाव में है। ऐसे में विवाह के योग बनते हैं, वैवाहिक पारिवारिक जीवन का सुख मिलता है। यदि आपसी संबंध ठीक नहीं हो तो संबंध मजबूत होता है। व्यक्ति को घर मकान यानी ससुराल पक्ष से व्यक्ति को लाभ की प्राप्ति होती है, जमीन घर आदि की प्राप्ति होती है और राहु चूंकि अष्टम भाव में मिथुन का राहु है, इसमें देश प्रदेश की यात्रा, यात्रा से लाभ, धार्मिक यात्रा, सुख की प्राप्ति और सम्मान की प्राप्ति यह ग्रह जो है करवाते हैं। दसम भाव के हिसाब से सूर्य की स्थिति धन भाव में धनु राशि होने के कारण आय की स्थिति अच्छी रहती है, परंतु अकारण व्यय को करवाने वाला माना जाता है, क्योंकि जो है ग्रहों की इंडिकेशन के आधार पर सूर्य और शनि की युति बहुत अच्छी नहीं मानी जाती। परंतु यही 24 तारीख के बाद जो ग्रहों का परिवर्तन होता है, जो धनु से मकर राशि का जो गमन है शनि का, उसमें इसके प्रभाव अच्छे देखे जाएंगे और यह शुभत्व में परिवर्तित होगा। तो मित्रों, यदि शुभत्व को और शुभत्व में परिवर्तित करना है, अशुभत्व को जो ठीक नहीं है उसको शुभ में परिवर्तित करना है, तो क्या उपाय करना चाहिए ये बताता हूँ। सर्वप्रथम आप जो है मंगलवार के मंगलवार ओम हनुमते नमः इस मंत्र का 108 बार पाठ करें। बजरंगबली को चमेली का तेल और सिंदूर का लेप करें। लाल वस्तु का दान मंगलवार को करें और एक मूंगा, रूबी और पुखराज रत्न धारण करें। कहते हैं इसके प्रभाव से जो अशुभत्व है शुभ में परिवर्तित होगा और आप सुखी पूर्वक जीवन को व्यतीत करेंगे। तो मित्रों, ये था आपका वृश्चिक राशि का राशिफल। और मित्रों, आप मेरे चैनल को अभी तक यदि सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइटम को ज़रूर दबाएं। और इन्हीं समस्त शुभकामनाओं सहित आपसे विदा लेता हूं। नमस्कार।